मैंने पिछले 10 साल से ज्यादा क्वेश्चंस को एसेस किया, मैंने पिछले 10 साल से ज्यादा क्वेश्चन पेपर्स को देखा, छाना, उनमें मुझे पता चला कि हाँ यही टॉपिक्स है असल में। वेटेज तो सबकी होती है, लेकिन मैक्सिमम वेटेज कम टाइम में कवर करने के लिए कौन से टॉपिक्स हैं, तो वो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। This is Aditya Joshi. अब अगर NEET 2023 में आपको 650 से ज्यादा नंबर लाने हैं, 650 से ज्यादा नंबर लाने हैं, जो कि लाना अब बहुत जरूरी होता जा रहा है, क्योंकि देखो क्या होता है, पेपर इसलिए टफ नहीं होता है क्योंकि क्वेश्चन बहुत टाइप के आ जाते हैं, बहुत डिफिकल्ट आ जाते हैं। पेपर इसलिए टफ होता है क्योंकि सीट्स कम है और बच्चे बहुत ज्यादा है। ये है NEET के पीछे की वजह, ठीक है। अब अगर आपको 650 प्लस नंबर लाने हैं, अगर बायो में आप 350, 345 नंबर तक ले आते हो, तो भी आपको एम करना पड़ेगा physics और केमिस्ट्री में 150 टू 160 नंबर लाने ही पड़ेंगे। तो ये 150 टू 160 नंबर कहाँ से लाओगे? तो केमिस्ट्री पे मैंने एक वीडियो बना दी है, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको पढ़ने चाहिए। अब ये बात करेंगे इस वीडियो में हम physics की। तो ये वो टॉपिक्स होंगे जिनको आप नहीं छोड़ सकते हो। इन टॉपिक्स को करोगे physics में तो मिनिमम 140 नंबर आ जाएंगे। अब मैं ये नहीं कहूंगा सिर्फ इन्हीं टॉपिक्स को करना है, क्योंकि NEET का अगर आप मार्किंग स्कीम देखो तो हर चैप्टर की कोई ना कोई वेटेज होती है, नहीं तो वो एनसीईआरटी में होता ही क्यों। हर चैप्टर की वेटेज होती है, हर चैप्टर कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट होता है, क्वेश्चन उठेगा। लेकिन अगर इन चैप्टरों को पढ़ोगे तो आपके 140 नंबर जरूर आ जाएंगे। तो ये वीडियो उनके ऊपर होने वाली है, उन बच्चों के लिए होने वाली है जिन्हें लगता है भैया अब टाइम बहुत कम है, तो इस कम टाइम में हम कौन से चैप्टर्स पे फोकस करें ताकि NEET में बहुत अच्छे नंबर आ जाए। तो बिना टाइम वेस्ट करें, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना, अब हम चालू करते हैं। सबसे पहले दिखेगा तुम्हें मॉडर्न physics, ठीक है, मॉडर्न physics, इससे बहुत क्वेश्चन उठने वाले हैं। अब जिस ऑर्डर में मैं बोल रहा हूं ना, उस ऑर्डर में इसे खत्म करते जाना। Modern physics, ray optics, electrostatics and gravitation, magnetism, thermodynamics, units and dimensions, rotations and kinematics. तो ये हो गए 8 चैप्टर। ये आपके 8 चैप्टर है जिन्हें अगर आप कर लेते हो तो मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चंस यहां से आएंगे। हर चैप्टर से तीन चार तीन चार क्वेश्चन उठा सकते हैं वो लोग, तो बहुत सारे क्वेश्चन यहीं से हो गए। इसके बाद हम बात करते हैं 3 और टॉपिक्स और चैप्टर्स की, जो अगर आप कर लेते हो तो 140 प्लस नंबर आने गारंटीड है। लेकिन इन 3 टॉपिक्स को आप इन 8 के बाद ही करोगे, ये दिमाग में घुसा लेना। पहले 8 करने फिर 3 करने, ठीक है। अब ये 3 कौन कौन से रहेंगे? पहला है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, बहुत इंपॉर्टेंट है, ई एम वेव्स है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, और तीसरा है मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड्स। अब इन तीन की अगर बात करें तो ये फॉर्मूला बेस्ड है, यहाँ फॉर्मूला याद कर लिया अगर तो अप्लाई करना होता है, बस वैल्यूज पुट करनी होती है। अब चाहे वो ई एम वेव्स की बात करूं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की बात करूं, के टी जी की बात करूं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस जो केमिस्ट्री में भी टॉपिक आता है, या फिर मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड्स की बात करूं, तीनों में लॉज हैं, तीनों में फॉर्मूले हैं, बस फॉर्मूले में पुट करके आंसर आ जाएगा। तो आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस ज्यादा लगानी है।
अब ये तो हो गए टॉपिक्स जो आपको करने थे। अब इनको अप्रोच कैसे करेंगे? ये आठ और तीन टॉपिक्स हैं जो बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये कर दोगे 140 प्लस गारंटीड नंबर है। अब आपकी अप्रोच कैसे रहेगी इन चैप्टर्स के लिए? तो चार चीजें याद रखना, NCERT, notes, PYQ and question practice and sitting practice. Her video में बोलता हूं, इस वीडियो में बोलूंगा। एनसीईआरटी पढ़नी है, लोग physics में एनसीईआरटी मना कर देते हैं, एनसीईआरटी क्यों पढ़नी है, लेकिन एनसीईआरटी में डब्बे जो लिखे हैं वहां से सवाल उठ जाते हैं। बहुत बार same same to same vectors जैसे चैप्टर्स में से सवाल उठ जाते हैं, इक्वेशंस उठ जाती हैं। एनसीईआरटी के पीछे के क्वेश्चंस बहुत जरूरी हैं। उसके अलावा अपने नोट्स से पढ़ाई करो, अब नोट्स बनाने मत बैठो। अगर आपको एक शीट बनानी है जहां एक चैप्टर के सारे फॉर्मूले लिखे तो वो आप कर सकते हो, लेकिन नोट्स प्रॉपर नहीं बनाने, अब टाइम निकल चुका है। तीसरी चीज, पीवाईक्यू एंड क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। जितने ज्यादा अननोन क्वेश्चन पेपर में आएंगे उतना कॉन्फिडेंस गिरेगा। अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आता है जो पहले सॉल्व कर रखा है तो चांसेस होते हैं कि उसको हम इजीली टैकल कर पाएंगे। एंड चौथी चीज है सिटिंग प्रैक्टिस। अगर अभी तीन घंटे नहीं बैठ पा रहे, दिमाग डोल रहा है, तो पेपर में तीन घंटे कैसे बैठोगे? तो ये सब चीजें फॉलो करो and all the best for your exam. Thank you.